Hello everyone, this is Ram from studytech Academy. आज मैं आपको top ten most important word meanings शब्दार्थ आपको बताऊंगा। हम पंछी उन्मुक्त गगन के, जिसके लेखक हैं श्री मंगल सिंह सुमन, और ये एक बहुत सुंदर कविता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट शब्दार्थ हैं, आप इन्हें ज़रूर करें और आपके एग्जाम सब आने ही वाले फाइनल्स, और इसमें एक या दो नंबर में ये पूछे जा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले शब्द है पंछी। पंछी का अर्थ होता है पक्षी, पक्षी, पाखी, परिंदा, चिड़िया। तो इनमें से आप कोई भी एक लिख सकते हैं। और जो ये कविता है इसमें इसका शीर्षक यही है, हम पंछी उन्मुक्त गगन के। तो पंछी का अर्थ हुआ पक्षी। नेक्स्ट है उन्मुक्त। उन्मुक्त का अर्थ होता है स्वतंत्र, आज़ाद या बंधन मुक्त। अब पंछियों को पिंजरे में बंद कर दिया जाता है, उनकी स्वतंत्रता छीन ली जाती है, उनकी आज़ादी छीन ली जाती है और उन्हें बंधन मुक्त कर दिया जाता, बंधन मुक्त रखा जाता है, बंधन में रखा जाता है। और उन्मुक्त का अर्थ हुआ कि अब उनका जो उन्हें बंधन में रखा गया है तो बंधन मुक्त होना चाहते हैं, आज़ाद गगन में उड़ना चाहते हैं, स्वतंत्र जीवन जीना चाहते हैं। जैसे लॉकडाउन में हमें बंद कर दिया गया घरों में, तो उसी तरह से पंछियों को भी हम पिंजरे में जब बंद कर देते हैं तो उनकी आज़ादी छीन ली जाती है और वो तो हैं उन्मुक्त। अब पाठ का शीर्षक ही है कविता का, हम पंछी उन्मुक्त गगन के। उन्मुक्त मतलब आज़ाद, वो तो आज़ाद गगन के हैं, उन्हें उनकी आज़ादी नहीं छीननी चाहिए। तो उन्मुक्त का अर्थ हुआ स्वतंत्रता, स्वतंत्र, आज़ाद और बंधन मुक्त, उन्हें कभी नहीं बंधन में नहीं रखना चाहिए। नेक्स्ट है पिंजरबंद। पिंजरबंद का अर्थ होता है पिंजरे में बंद, कि जब हम पंछियों को पिंजरे में बंद कर देते हैं तो हम बोलते हैं कि हमें हमने उनको पिंजरे में बंद कर दिया। और कोई भी नहीं चाहेगा, चाहे वो पंछी हो या मनुष्य हो, हम हो, जैसे हमें लॉकडाउन में बंद कर दिया गया तो कोई भी नहीं चाहेगा पिंजर बंद होना। नेक्स्ट है कनक। कनक का अर्थ होता है सोना। सोना ये नींद वाला सोना नहीं, ये पिंजरा आप देख रहे हैं तो इसकी जो सलाखें हैं वो अगर सोने की भी हों, यानी कि अगर पंछियों को एक ऐसे पिंजरे में बंद कर दिया जाए जिसकी सलाखें सोने की हैं, तो क्या वो खुश रहेंगे? तो उनकी जो स्वतंत्रता छीन जाएगी, आज़ादी हट छीन ली जाएगी। जैसे अब हमें एक ऐसे घर में रखा जाए जो फुली फर्निश्ड हो, फुली एसी हो, तो क्या हम वहाँ पे खुश रह पाएंगे? तो हम तो वहाँ हमारा दम घुटेगा, चाहे वो कितना भी घर इंटीरियर हो या फुली फर्निश्ड हो या बहुत ही अच्छी फैसिलिटीज़ वहाँ पर हों, और तो हम वहाँ पे नहीं रह पाएंगे। तो उनकी जो पंख हैं तो वो इन सलाखों से, इन कनक तीलियों से टकरा कर, आपने पढ़ा है ना, तो इससे वो टूट जाएंगे, मुरझा जाएंगे और वो मर जाएंगे। नेक्स्ट है पुलकित। पुलकित का अर्थ होता है प्रसन्नता, यानी खुशी। तो वो तो खुश हैं उन्मुक्त आकाश में उड़कर, आज़ाद गगन में उड़कर। इसके बाद है कटुक। कटुक का अर्थ होता है कड़वा, कटु जो चित्त को ना भाए, चित्त का मतलब होता है मन, जो मन को ना भाए, जो बुरा लगे। अब कड़वा जो है वो तो उन्हें कड़वा खाना भी पसंद है, चाहे आप उनके सामने अगर उन्हें पिंजर बंद कर देंगे, पिंजरे बंद कर देंगे और फिर उन्हें आप अच्छे से अच्छा खाना देंगे जो उनके मनपसंद का है, तो वो उन्हें अच्छा नहीं लगे, वो भी उन्हें कड़वा ही लगेगा जो उनके मन को नहीं भाएगा, क्योंकि वो पिंजर बंद है। तो कटुक का अर्थ हुआ जो बुरा लगे, कड़वा। नेक्स्ट है निबोरी। निबोरी जो है उन्हें बहुत पसंद है। अगर वो आज़ाद हैं तो उन्हें निबोरी भी बहुत पसंद है, यानी निबोरी का अर्थ होता है नीम का फल जो कि कड़वा होता है, और कड़वा भी आप लिख सकते हैं, नीम का फल होता है जो कड़वा होता है। और निबोरी, निबकोरी या नोबोली भी आप कह सकते हैं इसको। तो नीम का फल लिखना जब एग्ज़ाम में आए तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। अब उन्हें खाना पसंद है, अगर आप उन्हें पिंजरे में अच्छे से अच्छा खाना देंगे तो वो भी उन्हें पसंद नहीं है, अगर आज़ाद करके उन्हें निबोरी भी देंगे तो उन्हें बहुत पसंद है। नेक्स्ट है तरु। तरु का अर्थ होता है वृक्ष या पेड़, जिस पर वो रहते हैं, अपना घोंसला बनाते हैं, घर बनाते हैं। और इसके बाद है तारक। तारक का अर्थ होता है तारों से भरा तारा, यानी तारे। तो जब वो खुले आसमान में उड़ते हैं, आकाश में, उन्मुक्त गगन में, तो उन्हें ऐसा लगता है कि तारे जो हैं वो अनार के दाने हैं। नेक्स्ट है फुनगी। फुनगी का अर्थ होता है किसी वृक्ष की शाखा या डाल का सबसे ऊपरी छोर वाला हिस्सा। जैसे आप ये पिक्चर देख रहे हैं तो यहाँ पर जो है पंछी बैठे हैं, तो ये है फुनगी। तो सबसे ऊपरी छोर ये वाला, यहाँ पर पंछी आते हैं, आराम करते हैं, बैठते हैं, उसे हम बोलते हैं फुनगी। और ये इंपॉर्टेंट हमने दस जो हैं वो शब्दार्थ किए, कठिन शब्द। और ऐसे और भी करना चाहते हैं, सभी चैप्टर के लिंक्स जो हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं, वहाँ से आप ओपन करके कर सकते हैं। और कंटिन्यू करना चाहते हैं, हमारे चैनल से पढ़ना चाहते हैं, do like, subscribe, comment and share. Bye and have a good day.